आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है और आज हम बात करेंगे रिलायंस पावर लिमिटेड के बारे में। समझेंगे कि कंपनी को लेकर क्या अपडेट है, क्या न्यूज़ है, क्या वो बातें हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। अगर आप इस कंपनी के इन्वेस्टर हैं, ट्रेडर हैं, या अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और सबसे पहले एक बार आप कंपनी का प्राइस देखिए। रिलायंस पावर लिमिटेड का जो प्राइस है आज लगभग 4.61% के आसपास बढ़ा है और 5 दिन से ये स्टॉक 21% बढ़ चुका है। पूरे एक महीने में 34% और 6 महीने का रिकॉर्ड देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि लगभग 13 सितंबर से इस कंपनी में तेज़ी आई है। तो सबसे पहले हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि भाई ऐसी कौन सी न्यूज़, ऐसी कौन सी खबर निकल के सामने आ रही है जिसकी वजह से ये स्टॉक इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है। क्या कोई ऐसी बात तो नहीं जो आपको पता नहीं हो? तो एक बार इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। तो सीधा मैं मुद्दे की बात करता हूँ। सबसे पहले आपको वही इंपॉर्टेंट अपडेट दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैंने यहाँ पर मनी कंट्रोल प्रो खोला हुआ है और मैंने ये आपके सामने अपडेट ओपन कर दिया है। 25 सितंबर 2024 की अपडेट है और जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ आज है 26 सितंबर। तो इस न्यूज़ का इम्पैक्ट भी कंपनी के स्टॉक प्राइस पे पड़ा है। तो इसको हम समझते हैं और जानते हैं कि भाई बेसिकली मुद्दा माजरा है क्या। आपको बताना चाहूँगा जो रिलायंस पावर का शेयर है उसमें जो तेज़ी आई है इसके पीछे का रीज़न है 25 सितंबर 2024 को कंपनी के शेयर की एक और बड़ी डील हुई है। इस डील को हम ब्लॉक डील भी बोल सकते हैं, जिसकी कीमत लगभग 357 करोड़ रुपए की थी। जी हाँ दोस्तों, 357 करोड़ रुपए एक्सचेंज हुए हैं ब्लॉक डील के थ्रू। लेकिन ये अभी खुलासा नहीं हुआ है कि इस डील में किसने खरीदा किसने बेचा, इसकी जानकारी अभी नहीं है। बट कहीं ना कहीं ऐसा बोला जा रहा है कि भाई इस डील के तहत लगभग 8.6 करोड़ शेयर्स को, जो कि पूरी कंपनी का 2.1% का हिस्सेदारी होता है, स्टॉक को 42 रुपये प्रति शेयर के भाव से बेचा गया। अब यहाँ पर बेचा तो गया, लेकिन किसी ने तो खरीदा होगा, लेकिन खरीदने की भी कोई डिटेल नहीं है और ना ही कोई बेचने की। तो गाइस इस डील से कंपनी के स्टॉक प्राइस में हमें ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। अब आपको एक चीज़ और समझनी चाहिए, ये डील तब हुई जब रिलायंस पावर ने हाल ही में जो घोषणा की है उसके बाद हमें ये डील देखने को मिली। अब कंपनी ने क्या घोषणा की इसको एक बार समझते हैं। कंपनी ने ये बताया कि भाई हमने लगभग 46.2 करोड़ शेयर्स, जो कि लगभग 1524 करोड़ रुपए के बेचने की जो योजना हम बना रहे हैं, और हम कह सकते हैं कि इस डील से तैंतीस रुपये प्रति शेयर के भाव से स्टॉक को बेचा जाएगा। और हम चाहते हैं कि हम हमें काफ़ी ज़्यादा अमाउंट इकट्ठा हो हमारा और इस अमाउंट का यूज़ हम अलग-अलग कामों में कर सकें।
कंपनी ने सीधा बोल दिया है कि भाई जो भी अमाउंट होगा, जितने स्टॉक्स हम बेचेंगे उससे जितना भी अमाउंट आएगा उसका हम यूज़ अपना एक्सपेंशन करने के लिए करेंगे और ख़ासकर कंपनी रिन्यूएबल क्षेत्र में जो काम कर रही है उसकी प्रेजेंस को और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करेगी। कंपनी ने यह भी कहा है कि जो लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज होते हैं उनको अपग्रेड करेंगे हम हम आने वाले टाइम में जो कर्ज हमारा बढ़ रहा है इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। ये हमारा पूरा प्लान रहेगा जब हम अपना जो स्टॉक्स है इनको बेचकर जो पैसा आएगा। कंपनी ने तो ये भी बता दिया कि भाई इस डील से जो बड़ा हिस्सा होने वाला है, लगभग 803 करोड़ के आसपास का जो हिस्सा होगा, इसका यूज़ कंपनी करेगी पूरा रिन्यूएबल सेक्टर में, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स में पूरा हिस्सा लगाने वाली है और ये काफ़ी बड़ा हिस्सा है इस डील का। इसी के साथ कंपनी ने बोला है कि हमारी जितनी भी सब्सिडरी कंपनीज़ हैं, यानी सहायक कंपनी है, हमारे जितने भी जॉइंट वेंचर हैं और जितने भी अन्य प्रोजेक्ट्स हैं उनमें भी हम निवेश करने की कोशिश करेंगे, अपनी equity और कर्ज जैसे मुद्दे को सॉल्व करेंगे। यानी कि जो फाइनेंशियल इंस्ट्रक्शनमेंट है कंपनी का, यानी कि कंपनी फाइनेंशियल इंस्ट्रक्टमेंट को पूरा करने की कोशिश करेगी। ओवरऑल कह सकते हैं कि भाई कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो ऐसे ऐसे स्टेप उठा रहा है जो कि कहीं ना कहीं पॉजिटिव है। कंपनी का मैनेजमेंट चाहता है कि भाई हम पैसा जितना भी हमारे पास आता है उसका हम अच्छे काम में यूज़ करें, कंपनी की ग्रोथ में यूज़ करें। और इन्हीं कुछ न्यूज़ और अपडेट के चलते हुए हमें जो रिलायंस पावर का स्टॉक है बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। अब यहाँ पर ये कहना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि भाई कब तक बढ़ेगा स्टॉक, क्योंकि इस न्यूज़ का इम्पैक्ट कब तक रहेगा ये कह पाना मुश्किल है। ये टोटली डिपेंड करता है इन्वेस्टर्स के ऊपर कि वो इस स्टॉक को कितनी ऊंचाइयों तक ले जाना चाहते हैं। फिलहाल एक साल में ये अपना सबसे हाई बना चुका है और पाँच साल में भी सबसे हाई कंपनी अभी तक चल रहा है। तो इससे तो बिल्कुल क्लियर नज़र आता है कि भाई स्टॉक ऊपर ही ऊपर बढ़ रहा है तो कभी तो नीचे आएगा ही। और मैं हो सकता है मे बी कि ये वही पॉइंट हो जब स्टॉक नीचे गिरने लगे, और मे भी हो सकता है कि अभी और ग्रोथ बाकी हो। तो ऐसा समझने के लिए हमें कुछ विश्लेषकों के बारे में जानना होगा कि भाई विश्लेषक क्या कहते हैं इस कंपनी के बारे में, उनका क्या मत है फिलहाल अभी इस कंपनी को लेकर। इसको समझने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। जैसी कोई बड़ा विश्लेषक इस कंपनी के बारे में अपडेट निकालता है तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर ही देखने को मिलेगी। अब हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि भाई बेसिकली इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं, क्या बाइंग और सेलिंग चल रही है, बेसिकली ओवरऑल चल क्या रहा है कंपनी में। थोड़ा मैं नीचे चलूँगा, मैंने मनी कंट्रोल पे इधर रिलायंस पावर खोला हुआ है, मैं सबसे नीचे चलूँगा और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यानी कि वॉल्यूम आपके सामने रखूँगा। अगर आप कंपनी का वॉल्यूम देखेंगे तो नज़र आएगा कि कल भाई कंपनी ने 28 करोड़ का वॉल्यूम किया था, जो कि बहुत हाई वॉल्यूम है। और अभी भी आप देखेंगे मार्केट ऑलमोस्ट ओपन ही हुई है, 14 करोड़ का वॉल्यूम आपको देखने को मिलेगा।
जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तो मैं आपको टाइम भी दिखाना चाहूँगा, लगभग नौ बज के पचपन मिनट हुए हैं, तो आइडिया लगा सकते हैं कि मार्केट ओपन हुए अभी अभी ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस मिनट हुए होंगे। तो कितना पोटेंशियल आज एक स्टॉक रखता है, इससे आपको बहुत क्लियर आइडिया लग गया होगा। बाकी गाइज लॉन्ग टर्म की बात करें तो नो डाउट रिलायंस पावर में तेज़ी आई है और कंपनी में एक ऐसी ग्रोथ हमें देखने को मिली है जो इससे पहले आज तक देखने को नहीं मिली। इस वजह से ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आप इस कंपनी पे नज़र बना के रखें, जो भी अपडेट हैं उन सब पे आप ये देखें कि आगे क्या परफॉर्मेंस कंपनी करने वाली है। अगर आप कंपनी का प्री ओपन मार्केट देखते हैं तो आपको नज़र आता है कि भाई कंपनी 44 रुपीज़ तक बढ़ सकती है, हायर चांसेस हैं और 44 रुपीज़ में भी बड़ी बड़ी बाय क्वांटिटी आपको देखने को मिलेगी। तो गाइज़ इन्हीं कुछ अपडेट्स के चलते हुए हमें लगता है कि भाई जो रिलायंस पावर है आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म कर सकता है, अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। ओवरऑल जो कंक्लूज़न है, अगर कंक्लूज़न पे आएँ तो एक बात समझ में आती है कि कंपनी को लेकर जो न्यूज़ निकल के सामने आ रही है वो पॉजिटिव है। कहीं ना कहीं कंपनी जिस स्पीड से ग्रो कर रही है वो भी पॉजिटिव है। दूसरा, कंपनी में जो हमें बदलाव देखने को मिले हैं वो भी पॉजिटिव है। तो यहाँ पर कुछ ऐसी बातें हैं जो कंपनी को पॉजिटिव बना रही हैं। अभी फ़िलहाल नेगेटिविटी यही है कि कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे नहीं हैं। तो कंपनी के फंडामेंटल्स में अगर हम बात करें तो कंपनी कोई रिटर्न खास प्रोवाइड नहीं करती, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय अच्छा नहीं है, स्टॉक का पीई काफ़ी हाई है, कंपनी की कोई सेल नहीं है, ऊपर से कर्ज कंपनी पे हद से ज़्यादा है। तो ऐसी बातें कंपनी को नेगेटिव बनाती हैं क्योंकि कंपनी पास्ट कंपनी का अच्छा नहीं रहा और जिस कंपनी का पास्ट अच्छा नहीं है इस वजह से आज उसका प्रेजेंट फंडामेंटल्स के तौर पे हमें देखने को मिल रहा है और इसी वजह से कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही। बट अगर हम कंपनी का फ्यूचर देखें, वो हमें न्यूज़ से पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ हद तक कंपनी के फ्यूचर में पॉजिटिविटी आई है। तो यहाँ पर मेरा बिल्कुल भी ये कहने का मतलब नहीं है कि भाई फ्यूचर ब्राइट दिख रहा है या न्यूज़ अच्छी आ रही है तो आप इस कंपनी में निवेश ही कर लें। मेरा तो सीधा कहने का मतलब ये है कि एक इस कंपनी पे नज़र रखिए और जो भी अपडेट आए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। दूसरा, आप नज़र रखिए और अपने financial advisor से ज़रूर एडवाइस लीजिए कि बेसिकली इसका करना क्या है। जो भी आपको समझ में आए वो अपना डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इस चैनल पे आपको न्यूज़ और अपडेट भरपूर तरीके से मिलती रहेंगी। बाकी गाइस किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई financial advice है। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.